नमस्कार, lead india में आपका स्वागत है। whatsapp पर बहुत जोक चलते थे कि अगर देश के हर 15 किलोमीटर पर संसद वाली कैंटीन खोल दी जाए तो भारत सरकार को अपने सारी राशन योजनाओं से छुट्टी मिल जाएगी और हर किसी का पेट भर जाएगा। लोगों को बहुत गुस्सा आता था कि इतना पैसा कमाने वाले सांसद इस कैंटीन में इतना सस्ता खाना क्यों खाते हैं। लो, अब हो गई देश की दुआ पूरी। नेताओं की थाली भी अब महंगी हो गई है। जी हाँ, संसद में सांसदों के खाने पर subsidy बंद कर दी गई है। अब संसद की कैंटीन का खाना भी महंगा हो गया है। बताया जा रहा है इससे लोकसभा सचिवालय को सालाना लगभग आठ करोड़ रुपए की बचत होगी। आइए एक नज़र डाल लेते हैं संसद की कैंटीन के पुराने रेट्स पर। subsidy से पहले रेट लिस्ट में chicken curry पचास रुपए में, वेज थाली पैंतीस रुपए में मिला करती थी। इसके अलावा थ्री कोर्स लंच की कीमत केवल एक सौ छह रुपए थी। प्लेन डोसा तो बेचारा मात्र बारह रुपए में आता था। अब जब subsidy जाने वाली है तो Samajwadi Party के सांसद एस टी हसन ने कहा है कि सांसदों के खर्चे में तो कोई कमी नहीं हो रही, कैंटीन की subsidy भी खत्म हो रही है। अब तो कुछ नहीं हो सकता हसन जी, थाली को देश की नजर लग ही गई है। संसद कैंटीन की subsidy को लेकर मानसून सत्र में ही इसे खत्म करने का फैसला किया गया था, जो अब बजट सत्र में लागू होने जा रहा है।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।